दोस्तों, क्या आपके बच्चे या बड़े किसी का भी यूरिन पास हो जाता है बिस्तर में सोते समय? सोते समय पता ही नहीं चलता है और यूरिन पास हो जाता है, यानी कि बिस्तर गीला हो जाता है। अगर इनमें से किसी को समस्या हो, बच्चों को या बड़ों को, तो आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो यूरिन पास हो जाता है सोते समय, तो वो आपका सही हो जाएगा और बिस्तर गीला नहीं होगा। देखिए, एक छोटी उम्र में जो बच्चे यूरिन पास करते हैं, बिस्तर गीला कर देते हैं, तो कोई बात नहीं, क्योंकि कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि छो, बच्चे छोटे होते हैं, उनको नहीं पता चलता है। लेकिन एक उम्र जब हो जाए, मान लीजिए बड़ी उम्र हो गई है और उसमें बिस्तर गीला होने लगे, तो भाई बहुत दिक्कत वाली बात है। इसका मतलब कि आपकी किडनी में कहीं दिक्कत आ रही है। तो आज इस नुस्खे को मैं बताऊंगी, इस नुस्खे का आप सेवन करिए और आप देखना आपके जो यूरिन पास हो जाता है, जो जो पेशाब पास हो जाती है, वो आपकी कंट्रोल हो जाएगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले लेना है धनिया। तो आपको धनिया पाउडर लेना है। मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है और आप मार्केट वाला ना लें, धनिया धनिया का दाना ले आएँ और उसको मिक्सी के जार में डाल करके उसका पाउडर बनाइए, ताकि आपको शुद्ध चीज़ मिल जाए। तो धनिया का मैंने ले लिया है पाउडर। और दूसरी जो सामग्री है ये है दोस्तों शक्कर, यानी कि चीनी। तो आपको चीनी चाहिए, चीनी हो तो चीनी ले लें, या फिर आपके पास में मिश्री हो तो मिश्री ले लीजिए, दोनों में से कोई सा भी चीज़ ले सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको डायबिटीज़ है तो ना चीनी लें और ना ही आप मिश्री लें, सिर्फ धनिया पाउडर का इस्तेमाल करिएगा। आपको करना क्या है, नुस्खा तैयार करने के लिए एक इमाम दस्ता लेना है और इसमें डाल देना है चीनी। तो मैंने करीबन एक से डेढ़ चम्मच इसमें चीनी डाल दी है, यानी कि शक्कर डाल दी है। आप चाहे तो मिश्री भी ले सकते हैं। और इसको मैं इस तरीके से पीस ले रही हूँ। आप चाहें तो चीनी को मिक्सी के जार में पीस करके पाउडर बना करके एक डिब्बी में भर करके रख सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस चीनी को पीस लेना है। पीसने के बाद में इसको हम डालेंगे एक कटोरी में। दोस्तों, आप सभी लोग आए हैं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber channel पर। इस चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों में। और अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए ये मुझे कमेंट करके बताना। तो यहाँ पर हमने चीनी डाल दिया है करीबन डेढ़ चम्मच, और डेढ़ चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें धनिया का पाउडर, ठीक है। तो धनिया का पाउडर और शक्कर मिल करके आपकी जो किडनी में ये समस्या है ना कि जो कि पेशाब आपकी छूट जाती है, तो ये छूटेगी नहीं, ये कंट्रोल रहेगी। जो पेशाब छूटने की समस्या है, जो यूरिन पास होने की समस्या है, ये बच्चे बड़े किसी को भी हो सकती है या बुजुर्ग को भी हो सकती है। तो इस नुस्खे का ज़रूर इस्तेमाल करना, आपको आराम मिलेगा। अब इसमें मैंने डाल दिया है एक चुटकी हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर क्या करेगा, आपके इन्फेक्शन वगैरह को ये ख़त्म करेगा अगर है, और नहीं है तो होने नहीं देगा। तो आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हल्दी पाउडर सबसे बेस्ट रहता है। एक चुटकी इसमें हल्दी पाउडर ज़रूर डालना।
ठीक है तो ये मैंने आपको बता दिया है पाउडर बनाने का तरीका। इस तरीके से आप पाउडर बना करके एक एयर टाइट डिब्बी में भर करके आप रख लीजिए। ठीक, अब आपको क्या करना है, इसका सेवन कैसे करना है। इस पाउडर का सेवन देखिए, अगर आप बड़े हैं तो आप इस पाउडर को खाइए, खाने के बाद में आप पानी पी लीजिए गुनगुना। और अब जैसे कि बच्चों की बात करें तो बच्चों को कैसे देना है, बच्चों को देना है इस तरीके से कि एक गिलास लेना है आपको गुनगुना पानी। तो मैंने यहाँ पे आधा गिलास लिया है, आप आधा गिलास ही बनाइए, यानी कि एक कप पानी लीजिएगा, ठीक। और जो बड़े लोग हैं तो वो एक गिलास पानी लेंगे, ये मैं बच्चों के लिए बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है, एक कप पानी लेना है और उसमें डाल देना है दो चम्मच ये जो हमने मिक्सचर तैयार किया है ना, इस पाउडर को डाल देना है पानी में। और डालने के बाद में अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से घोल लेना है। और आप चाहें तो जैसे कि बड़े लोग हैं तो आप फुल गिलास पानी भरिए और इसमें दो चम्मच पाउडर डाल करके इसको पी लीजिए। तो इस तरीके से इसका करना है सेवन। अब बात करें बच्चों की, जैसे कि बच्चे हैं तो बच्चों को आप किस तरीके से तरीके से दे सकते हैं। बच्चों को आपको देना है चम्मच से, आप चम्मच से पिला दीजिए बच्चों को, या फिर छोटे बच्चों को दे रहे हैं, यानी कि करीबन 10-11 साल का है बच्चा, या फिर आपका बच्चा मान लीजिए एक साल का है फिर भी पेशाब यूरिन पास कर रहा है, तो आप ये चम्मच से इसको पिला दीजिए। करीबन तीन चम्मच ऐसे पानी को पिला दें, सुबह, दोपहर, शाम और रात, चार बार आपको इस पानी को पिलाना है। तो ये एक कप पानी आपका पूरे दिन चलेगा, चार बार पिला दीजिए। और इस तरीके से अगर लगातार आप इस नुस्खे का सेवन करते हैं एक महीने तक, तो आपका बच्चा बिस्तर गीला करना छोड़ जाएगा। और बड़े लोग हैं, बड़े लोग भी एक महीना इसका सेवन करिए। अच्छा, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी। ये धनिया पाउडर है, इसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो बड़े लोग हैं तो बड़े लोग एक गिलास इसको बनाइए, पीजिए। एक इसको बड़े लोग पी रहे हैं तो इसको आपको पीना है सुबह शाम दो टाइम, और बच्चों को पिला रहे हैं तो चार बार पिलाना है, क्योंकि कम कम क्वांटिटी में देंगे तो चार बार देंगे तो पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस नुस्खे का सेवन करिए लगातार एक महीने तक। आपके बच्चे हों या बड़े हों या फिर बुजुर्ग हों, बिस्तर गीला करना बिल्कुल छोड़ जाएंगे। उनकी जो यूरिन है वो कंट्रोल होने लगेगी। क्योंकि दोस्तों ये प्रॉब्लम होती है, ये प्रॉब्लम यानी कि समस्या ही ख़त्म हो जाएगी तो फिर यूरिन पास बिल्कुल भी नहीं होगा, बिस्तर गीला नहीं होगा। यानी कि जब उनको टॉयलेट आएगी तो उनको पता चल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसका सेवन करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि नुस्खा कैसा लगा है, फ़ायदा किया है नहीं किया है। आजमाया हुआ नुस्खा है, ज़रूर फ़ायदा करेगा। चलिए मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।